जिन्दगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाली बहतरीन होता है दर्द सबके एक से हैं मगर होसले सबके अलग-अलग हैं कोई हताश होकर बिखर जाता है तो कोई संघर्ष करके निखर जाता है या आपका जिन्दगी है आपको हताश होकर बिखरना है या संघर्ष करके नि इसी lockdown में एक बच्चा दूसरा हो सकता, इस time को गाना सुनने में, या तो फिर इधर उधर की बातों में वेस्ट करके आप क्या हो सकता है, विखर सकता है, तो आप इतना जिंदगी को आप decide करी, आपको संघर्स करके निखरना है, या time वेस्ट करके बरबात करके बिखरना है, अगर आप इस lockdown में संघर्स करके निखरना चाहते हैं, तो हिंदी संस्कीत और आर्ट्स के लिए रोहित आर्ट्स क्लास से सब्सक्राइब करिए, और Math Science के लिए दखी टू सक्से सब्सक्राइब करिए, आपको पूरे सलेवस का 10th exam का पुर्ण तयारी कराया जाएगा, हलो वच्चों, तो आईए हम रोहित आर्ट्स क्लास से सरोहित सर, पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे, कि जाती जो है, प्राचीन समय में कितने जाती था और कैसे जाती बना, और आज हम लोगों का जो जाती बना, किस परकार से बना, और इस जाती जब बना हम लोगों का, तो इससे बाबो कितने सारी समझाएं उत्पन हुआ तो चलिया ये बिना लेट के हुए समझते है जातिगत आशमानता है और ये जो है एकजाम के दिरिश्टी से एकदम भी भी आई ये बुआ ये हर बार पुछता है तो ध्यान से समझेगा आपका एक एक बात समझ में आएगा तो चलिया ये समझते हैं जातिगत आशमानता तो समझेगा बुआ आशमानता जातिगत मतलव जाती पर आधारित जातिगत मतलव जाती पर आधारित और आशमानता के मतलव पहले समझे दो प्रकार का यहां से सब्द बना आ मतलव नहीं और शमानता मतलव शमान तो जाती के आधार पर शमान नहीं मतलव अलग अलग जाती के आधार पर शमान नहीं यहीं कि एक समान नहीं बराबर नहीं बलकि कौची बहुआ अलग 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 क्या अलग अलग तो जाती जो बन उसमें आसमानता मतलब बरबर नहीं, बलकि कोची, आसमानता मतलब कोई उच तो कोई नीच, कोई उच तो कोई नीच, आईए इसके कारण कौन-कौन से समस्चाएं उत्पन हुआ, तो जाती के कारण पहला जो समस्चा उत्पन हुआ बुआ, छुवा छुट, कोची उत्पन ह होता है या तो फिर और भी टोला होता है तो या तो फिर कुछ जाती माना जाता उस टोला में अगर कोई क्या हो छोटे जाती छोटे कास जो माना जाता हम लोग के समाज में तो अगर उस गली में या उसके घर के आसपास जाता है तो उसके साथ देखते होंगे कि दुर्वेव या तो फिर सिंप्ली समझे के हम लोगों के यहां क्या होता है कि एक तरह से जब गरहन लगता है आप लोग जानते होंगे कि जब गरहन लगता है बाबो तो एक दोम कास्ट होता हम लोग के समाज में और वो क्या करता है कि गरहन के बिहान होके जब गरहन लगता है तो उसके बिहान होकर सभी के घर घर जाकर क्या करता है पैसा या अनाज या किसी भी प्रकार का जो धन मिलता उसको क्या करता है लेता तो देखते होंगे कि जब आता है बेचारा तो घर से का था बारी रो बाहर रो सब देता है लेकिन उसको क्या करता है घर से बाहर रखता है अगर अस इससे क्या हुआ कि वो डोम जातका था और दूसरा जातके था तो उसके साथ क्या कर रहा है भेदवाव कर रहा है क्यों भेदवाव कर रहा है क्योंकि जो दे रहा है पैसा उपने आपको क्या मान रहा है उच मान रहा है कि नहीं उससे हम क्या है उचा जातके उससे हम क्या है उच्छा जात के हैं, इस तरह से मान रहा है, कि जो मांगने के लिए डोम आया, वो हमसे क्या है, छोटा है, तो इसलिए कहता है, कि तू छोटा जाते हैं, तो इसको क्या करो, बाहरे रहे दो, और इस तरह से, तो हमारे समाल में क्या हुआ, एग वो अपने को उच्छ मान रहा और दूसर का क्या मान रहा है उसको नीच मान रहा है और उससे भेद भाव कर रहा है जैसं यह आदमी था जैसा भी हो गोर या काला उसी एक दम से मानों की भ़ी था बेचारा अगर यह गोर था तो भी गोर यह काला था जैसे जीन सवसट्ट पैन ले था चाहिए साड़ी जे पेन लेता और उसी वह भी पेन लेता लेकिन यह आदमी उसके साथ भेद भाव किया तो किया किसा अधार पर कपड़ा का अधार पर ना रंग क्या अधार पर ना तो किया किसके अधार पर बस जात क्या अधार पर कुछी का अधार पर बुगा जात क्या अधार पर क्योंकि व यह बेचारा को यह जो था, डोम, क्या था? उसको माना कि तू निच जाती के हैं, इसलिए उसके साथ जाती के अधर पर क्या किया? भेदभाव किया, तो यही एक जाती के लोग, जब एक जाती के लोग, दूसरे जाती के लोगों से, एक जाती के लोग दूसरे जाती के लोगों शे क्या करते हैं भेदभाव करते हैं तो उसी कुछ हुआ छूत कहा जाता है जब एक जाती के लोग दूसरे जाती के लोगों शे क्या चीज करता है जाती के आधार पर रंग क्या आधार पर किया काला गोरा के ना पैसा क्या आधार पर ना है या तो फिर किसी भी प्रकार से नहीं किया क्या कोची का आधार पर जाती क्या आधार पर तो जब एक जाती के लोग एक जाती के लोग दूसरे जाती से किस जाती से दूसरे जाती से जाती के आधार पर कोचिक आधार पर जाती के आधार पर क्या करते हैं भेदवाव करते हैं क्या करते हैं तो उसे छुवा छूत कहते हैं उसे क्या कहते हैं छुवा छूत तो जब से जाती अस्थाई रूप में आया तब से ही जाती के आधार पर हमारे समाज में क्या उत्पन हुआ बुआ आशमानता उत्पन हुआ हम बताये थे अगले वीडियो में वर्ण विवस्था में कि जाती चार प्रकार के था लेकिन उसमें कोई आसमानता ना था वहनी कि अपनी मर्जी से कोई विवेक्ति किसी भी काम को कर रहा था किसी से साधी विवाफ जो करना है सब कर रहा था उसमें कोई बंदिस नहीं था लेकिन इसमें क्या होता है किसी को उच माना गया तो किसी को नीच माना गया और इसी के कारण क्या होता है समाज में अनिक प्रकार की समझ्चा उत्पन होता है अगला टोपिक समझते हैं बुवा आप देखिए राटना ना है राटना ना है इने की मश्रवा बोल ले जार ले रट ले एक जाम तो पास कर जाएगा लेकिन बुवा जब बारी आएगा समाज को समझने का तब क्या करेगा रट के ने बुवा रट के तू पास कर सकता है लेकिन अगर तू जिन्दगी को समझना चाहता है जिन्दगी जीना चाहता है रियल में तो रटो नहीं समझो समाजिक बिग्यान के मतलब होता है समाज को क्या करना समझना तो चली आईए आप लोग ऐसा बुत्रोने हम समझते हैं नहीं रखते हैं देखिए जातिगत सरम विभाजन अब क्या हुआ जब जाति बना ने बहुआ कल बताये थे ने कि जैसी जाति बना तो जाति के आधार पर क्या कर दिया गया था काम को बाट दिया गया था कौची कर बर्न विवस्था अस्थाई रूत में आ गया तो जाती के आधार पर काम बटना शुरू हो गया जाती के आधार पर कोजी बटना शुरू हो गया काम बटना शुरू हो गया तो सुनना द्यान से तो जाती गत सरम विभाजन जाती गत सरम विभाजन तो हमारे समाज में जाती के आधार पर सरम का विभाजन किया जाता है सरम का क्या किया जाते है बुआ विभाजन किया जाता है सरम मतलब होता है काम सरम मतलब क्या बुआ काम विभाजन मतलब बटवारा तो हमारे समाज में काम का बटबारा जाती के आधार पर किया जाता है और जब काम का बटबारा जाती के आधार पर किया जाता है तो उसमें भी लोगों को उच और नीच का करार दिया जाता है कि बली छोटा काम है नीच काम है तो ये बड़ा काम है इस तरह से क्या होता काम ब तो इस तरह से काम बटा उसके कारण भी क्या हो गया समाज में आ समानता उत्पन हो गया जाती क्या अधर पर काम बटा और काम बटा तो कहता है कि यह काम क्या है छोटा है यह काम बड़ा है तो बन यह काम जे कर रहा हूँ जाती बड़ा मानल जाएगा और यह काम कर रहा है उ देखिए हम लोग शमाज में जिसका नौकरी रहता है और जो बिजनस करता बिचारा पैसा दोनों सेम कमा रहा है यह झो 30000 ओमार है औरuno80000 पैसा अउनि करने बिजनस करके कंरता है तो देखिए गार जो नौकरीन करेगा इस्द इज़त ज़्द ज़दा बलना इह नावकरी ड़ार bell कर रहा है नावक्रीं सब्सक्राइब पैसा उभी बेचारा कमा रहा थी ऑसी परकार या थरा कीव मतला मुच्छह बीपार करना की है गलत बातए ताब यो से में लेकिन फिर भी जेकर नौक्री ने होगा जादा इज़ा तो जेकर नौक्री ने होगा कम इज़ा तो उसी प्रकार हमारे समाज में होता है कि कुछ काम को माना गया जैसे नौक्री को माना गया अच्छा उसी प्रकार हमारे समाज माना गया यह काम अच्छा है तो यह काम ज तो हमारे समाज में स्रम का विभाजन यानि की काम का बटबारा जाती के आधार पर कोची का आधार पर बुगा जाती के आधार पर किया जाता है और काम बाटने पर क्या किया जाता है दोने में उच और नीच माना जाता है जिसके कारण समाज में आश्मानता उत्पन होता है गया है जैसे कुम्हार का माना गया है मीटी का की बनाना बरतन बनाना और एक आगो जाती मान ले जे कि जादब जे क्या है बुआ जादब जे देखो बुआ अगर कोई बच्चा अगर कुम्हार है या जादब है या किसी प्रकार का कोई कास्ट है तो बुरा नहीं मानना है क् केम लोगों का क्या करना है समझना है ठीक है ठेस नहीं पहुंचना चाहिए जादब जी है तो इसको क्या करना है इसका मुख काम खेती करना और क्या करना दूध से संबंधित जानवर से संबंधित काम करना अब क्या हुआ और एक आगों मान लेते हैं एक पंडी जी कोछ यह पंडित क्या है पंडित तो उसका काम क्या करना पूजा करवाना पूजा से जुड़ा काम अब देखिए क्या होगा कुमार है तो मीटी का बरतन बनाना है जादा भे तो खेती करना दूधी सब काम करना जानवर पालना और पंडित है तो उसको क्या कराना पूजा हो जा करवाना साधी विवा करवाना अब देखिए अगर सब काम के बरबर मानता अगर सब काम के बरबर मानता तो जेकरा जौन मन करता हूँ काम कर सकता था मान लिया जाए अगर पंडी जीयो कुमार को समान मानता पंडी जीयो कुमार को क्या मानता शमान मानता तो मान लिजे कि एक कुमार है जो बहुत अच्छा संस्क्रीट जानता है माल लिया जाये संस्कृत बहुत अच्छा जानता है और उसको पूजा कराने के लिए भी आता है और वो बेचारा गया पूजा कराने के लिए तो क्या पूजा कराने के लिए देगा उसको नहीं देगा क्यों क्यों कि कहेगा तुम क्या है कुमार है तो कुमार जो है छोटा होता है वो पूजा नहीं कराएगा पूजा करावे वला काम किसका है पंडी जी का जब तक पंडी जी नहीं आएगा तब तक पूजा नहीं होगा तब तक साधी भी आ नहीं होगा ठीक है अगर पंडी जी कहे कि मीटी वहला काम करेंगे तो सब समाज के लोग हसेगा पंडी जी हो के मीटी वहला काम करेगा छोटा काम तो क्या हुआ कि काम को भी उच निच माना जा रहा है अगर समान माना जाता बुआ जाती को सभे जाती को समान माना जाता तो ये जो कुमार व्यक्ति था वो पुजा भी करा सकता था और ये पंडी जो जो थे वो मीटी का भी बरतन बना सकते थे तो चलिए बुवा आगे समझते हैं तो इसका मतलब समझ गया ने कि हमारे समाज में सरम का विवाजन जातियों के अधार पर किया जाता है और सरम बाटने के बाद भी उस काम को उच निच का करार दिया जाता है जिसके कारण समाज में आशमानता उत्पन होता है चलिए आगे समझते हैं तीसरा काता है जातिगत खान पान जातिगत खान पान जातिगत खान पान जातिगत खान पान ठीक है या तो फिर कुछ उत्सब है या तो किसी प्रकार का कुछ महत्सब हो रहा तब क्या होता है खान पियन होता है। किसके जाती में अपने जाती में हा कुछ बच्चा कर गां sir, बगलवा में दूसर जात ले जाके खई लिए, तो वो बात लगे देखी, लेकिन पहला जो अगर निवंतन देनी की बात आ है, तो पहले किसको देता है जाती गो, किसको देगा बुगा, जाती को, क्योंकर जाती क क्या मानता है कि ना इजाती जो है हमर क्या है समान है हमारे जैसा है हमारा भाय है चचेरा ही है लंद है फंद है दुनिया दारी लेकिन दूसरे जाती में होता है अपने जाती में पहले होता है उसके बाद अगर देवे के मन किया तब दूसरा जाती में क्या किया जाता है खान पन कराया जाता है तो इसको समयना है बुआ कि खुसी के महोचसब पर शादी बिवा या किसी खुसी के महोचसब पर शादी बिवा या किसी खुसी के महोचसब पर जादा तर अपने ही जातियों में खान पान किया जाता है जिसके कारण समाज में आश मानता उत्पन होता है अगर समान मानता तो की दिकत है बल दूसर जाति की है तो क्या करता सभे के नवता दे देता लेकिन पहले बलना है पहले अपन जतियक खेते क्यों दूसर खेते रहे पहले पंजतियक दे, तो ऐसा क्यों मान रहा है, इसलिए मान रहा है, क्योंकि अपना जाती को समान मान रहा है, कि हमरे जैसा है, लेकिन दूसरा जाती को कि मान रहा है, उचा मान सकता है, उचा मान सकता है, समान नहीं मान रहा है, इसी के कारण ने अपने जाती में खान पन कर जाता है, जिसके कारण हमारे समाज में जाति के अलोल पर आश्मानता उत्पन होता है, तो चलिए अगला समझते हैं बुगा, यहां तक किसी को कोई दिकर, न Loc. आब समझते हैं चोठा, चोठा क्या की होता है साधी जो होता है तो साधी जब होगा तो उसके पहले सेट होता है कि इसलिए भागे चकर मेरे सेट होता है तो सेट होता है तो क्या होता है कि जे मान लिये हम जो जे जात हैं उसी जाती में मर साधी सेट होगा ऐसा देखा होगा हाँ कुछ कुछ कहेगा कि नाई कि हमारे समाज में जो साधी विवा होता है अपने ही जातियों में कराया जाता है जो व्यक्ति जिस जात का होता है उसी जाती में साधी करना पड़ता है अब समस्तिया देखो उत्पन तो तब हो जाता है बुरा मान लिया जाए कोई लगा है और उसको अपना जाती में पसंद नहीं आ रहा है और वो दूसर जाती में कागों के पसंद कर लिया दूसर जाती में क्या कर लिया पसंद कर लिया और उक चाहता है कि हम उससे क्या करें बिवा करें लेकिन समाज उसको करने के लिए नहीं देगा क्यों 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 कि कहेगा कि तू यह जात है वो दूसर जात ह तो उत्वर जात्वरा जैशन है रहोगला से साधि करे नहीं होगा क्या कहेगा कि ब्रह्मन उच कुलती होता है ऐ तु निच जाती से साधि करेगा तो उच और निच मान रहा है तब elementos जाती में साधि करता है तो यह जो समस्या उत्पन हो रहा है जाती के कारण होता है जिसको लगता है कि नहीं दूसर में करना है तो पहले जाती कोकी कर दो समाप्त कर दो तब दूसर में सोचना तो हमारे समाज में साधी विवा अपने ही जातियों में कराया जाता है जिसके कारण समाज में आशमानता होता है अगर समान मानता तो दुनों के तुरत सेट करा दे तबल चलो दुनोरा जी है चलो साधी कर लो लेकिन आशमान मानता है कि नहीं पंडी जी क्या है उच जाती के है और यह जो है डोम है उनिच जाती को होता है इस दोनों में कभी साधी करना संभवाल नहीं है लेकिन अगर इधर भी पंडी जी रहता तो बात बन सकता था कोदी कत नहीं होता तो क्या होता है कि अपने जाती में साधी विवा करा जाता है क्य क्योंकि एक जाती दूसरे जाती से उच्छी है। अगला समझते हैं पुए जातिगत सामौहिक समारो सुनना ध्यान से सामौहिक समारो देखे होंगे कहीं कहीं चल्ता है फलना समाज जैसे चलता है कुषबहाँ समाज, जादवशमाज, प्रजाति समाज इस तरह से लोगों का समाज चलता है तो समाज जो चलता है गुआ तो उसमें क्या आता है कि एक्य जाती के लोग राता है मान लिया जाए कुछ बहा समाज है कुछ बहा संग है तो उसमें सिर्फ के रहेगा कुछ बहा रहेगा अगर प्रजापती समाज है तो उसमें सब के रहेगा सिर्फ परजापती रहेगा अगर जादव समाज है तो केवल और केवल उसमें क्या रहेगा के रहेगा बुआ जादव रहेगा तो क्या होता है अगर कुछ महतसब का आयोजन किया गया सामोहिक महतसब तो जादा तरज होते हैं उसमें अपने जाति के लोग होते हैं तो शामोहिक शमारो तो हमारे समाज में सामोहिक शमारो या संस्कृतिक शमारो का आयोजन अपने ही जातियों के द्वारा किया जाता है जिसके कारण समाज में आशमानता उत्पन होता है अगले पार्ट में हम लोग बाबू पढ़ेंगे कि चुना में जाती का महत्व कैसे बढ़ जाता जाती का महत्व देखते हैं कि जाती का कीमत बढ़ जाता जाती का जो महत्व होता है क्या जाता है बढ़ जाता है और क्या होता है जाती का महत्व घटता है तो अगले पार्ट में पढ़ेंगे अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब और सेर करिए ताकि हम लोग अधिक सदिक वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिले आपको परड़े वीडियो प्रवाइड करें